नमस्कार, राज की बात में आपका स्वागत है। अरविंद Kejriwal के घोटालों की जांच तो शुरू हुई है, लेकिन अगर इसका रिकॉर्ड रखना शुरू किया जाए तो ऐसा लगेगा कि ये खबर से नहीं बल्कि किताब छापने की जरूरत पड़ जाएगी। कोई भी मंत्रालय, कोई भी बोर्ड, कोई भी कमीशन ऐसा नहीं है जहां पर अरविंद Kejriwal की काली करतूतें सामने नहीं आ रही है। फिर से छापेमारी हुई, गिरफ्तारी हुई और वो गिरफ्तारी छापेमारी भी ED ने की, क्योंकि इसमें भी मनी लॉन्ड्रिंग के चार्जेज हैं और उसमें Kejriwal के तीन साथियों को गिरफ्तार कर लिया। मामला Waqf Board से संबंधित है। ये मुस्लिमों के तुष्टिकरण के लिए arvind kejriwal जो Delhi के अलग-अलग इलाकों में घूम घूम कर प्रचार करता है, अगर भारतीय जनता पार्टी यहां पर सरकार बना ली तो यहां के मुसलमानों के लिए रहना मुश्किल हो जाएगा। उसी मुस्लिमों के संगठन और बोर्ड, ये जो Waqf Board है, उसका अध्यक्ष जिसे बनाया गया था Amanatullah Khan, जो कि एक नंबर का माफिया और घोटालेबाज है, उसी ने ऐसी व्यवस्था कर दी जिसके कारण ED की एंट्री होनी पड़ी। और ED ने जो कार्रवाई की वो एक मामले के लिए नहीं है, जो कि पहले से सीबीआई जांच भी चल रही है। जांच में पता चला है कि Waqf Board में जितनी नियुक्तियां हुई है वो भी पैसे लेकर की गई है और उन नियुक्तियों में जिसे नौकरी दी गई है वो एक बार पैसा नहीं लिया गया, बल्कि वो तो कमीशन पर है, हर महीने पैसा देना पड़ेगा। और ये खान साहब ये पैसा किसे पहुंचाते हैं? ये भी arvind kejriwal को ही पहुंचाते हैं। इसलिए Waqf Board से जुड़ी हुई नियुक्तियों के साथ एक और मामला सामने आया था और वो मामला था कि वक्फ की जो संपत्ति है उन संपत्तियों को पट्टे पर देने में कैसे कमीशन खोरी हुई। और इसीलिए जब Waqf Board की संपत्तियों के पट्टे की जांच शुरू हुई तो कुछ सस्पिशियस लेन देन का पता चला और फिर सीबीआई के बाद ED की एंट्री हुई और ED ने जांच करना शुरू कर दिया कि कैसे यहां पर जो पट्टे पर संपत्तियां दी गई है उसमें शेल कंपनियों का इस्तेमाल किया गया है, हवाला के जरिए पैसे लाए गए हैं और करोड़ों का लेन देन जो Amanatullah Khan के आसपास के लोग हैं उनके बीच किया गया है, जो संदेहास्पद है। उसके बाद अकाउंट चेक किए गए और फिर इन लोगों को पूछताछ के लिए ही बुलाया गया और जब इसमें कई सबूत मिले तो तीन लोगों को गिरफ्तार किया गया। दिवाली में अरविंद Kejriwal का दिवाला निकल गया, मातम पसरा रहा उसके घर पर, क्योंकि ये एक मामला नहीं है, मामले तो कई हैं। उसमें से एक मामले में Kejriwal के तीन साथियों को गिरफ्तार किया गया है, जिसमें एक का नाम है Zeeshan Haider, दूसरे का Daud Nasir और तीसरे का जावेद इमाम। ये तीनों के तीनों ऐसे लोग हैं जो कि करोड़ों का हवाला कारोबार करते हैं और ये वक्फ से जुड़े हुए इन लोगों को सिर्फ इसलिए गिरफ्तार नहीं किया गया है क्योंकि ये वक्फ की संपत्तियों को पट्टे पर लेने में हेराफेरी किए, बल्कि इसके तार वहां भी जुड़े हुए हैं जहां अरविंद Kejriwal के ब्लैक मनी का कारोबार चलता है। परेशानी इसी वजह से है कि Amanatullah Khan का सहयोगी केवल उसका सहयोगी नहीं है, बल्कि ये Kejriwal के गैंग का हिस्सा है। और इसलिए एक और मामला कोर्ट के अंदर चला और वो संजय सिंह को लेकर। संजय सिंह की जमानत पर जब सुनवाई हो रही थी तो उस समय भी संजय सिंह ने एक और नई बात कही, वो ये कि अगर Kejriwal को तो गिरफ्तार किया जाएगा, इसमें कोई संदेह नहीं है, अरविंद Kejriwal की गिरफ्तारी तय है, लेकिन ये गिरफ्तारी से काम नहीं चलेगा। अरविंद Kejriwal के खिलाफ एक बड़ी साजिश की जा रही है। साजिश किस आधार पर है ये उन्होंने नहीं बताया, लेकिन ये बताने की जरूर कोशिश की कि ये साजिश अरविंद Kejriwal के खिलाफ नहीं बल्कि अरविंद Kejriwal की है, जिसने साजिश करके मनीष सिसोदिया को, संजय सिंह को, विजय नायर को तो फंसाया, लेकिन खुद अभी तक बाहर है, गिरफ्तारी उसकी तय है। और इसलिए अरविंद Kejriwal इतना डरा हुआ है कि आजकल इन घोटालेबाजों के साथ खड़ा तो रहता है, ये विक्टिम कार्ड खेलने की कोशिश भी कर रहा है। जबकि मनीष सिसोदिया को सात आठ घंटे के लिए जमानत दी गई, उन्हें पत्नी से मिलने का मौका दिया गया और उस मौके पर मनीष सिसोदिया को पूरी तरह से ट्रेनिंग दी गई थी कि जब वहां जाओ तो कुछ ऐसी तस्वीरें खिंचवाओ जिसका इस्तेमाल आम आदमी पार्टी कर सके, उसके नेता कर सके और अरविंद Kejriwal खुद कर सके। और अरविंद Kejriwal ने ये जो ट्रेनिंग दी थी वही ट्रेनिंग का काम जो किया मनीष सिसोदिया ने किया। जब अपनी पत्नी से मुलाकात करके लौट रहे थे तो दरवाजे के पास जहां पर फोटो खींचे जा सकते हैं वहां पर अपनी पत्नी से लिपटकर रोने लगा। और ये ड्रामा जो क्रिएट हुआ, ये फोटो तस्वीरें जो हुई, ये सोशल मीडिया पर वायरल की गई आम आदमी पार्टी के माध्यम से। और फिर arvind kejriwal ने भी सोशल मीडिया पर एक पोस्ट लिखा उस तस्वीर के साथ कि ये देखिए, जो Delhi नहीं बल्कि हिंदुस्तान के सारे बच्चों के लिए, उसके शिक्षा के लिए बेहतर काम करने की कोशिश कर रहे थे, उनको भारतीय जनता पार्टी ने जेल में डाल दिया है। ये नया जो इमोशनल ड्रामा है, ये इसकी पृष्ठभूमि तैयार कर रहा है कि arvind kejriwal जब जेल में होंगे तो उस समय वो किस तरीके से विक्टिम कार्ड खेलेंगे, इसका कैसे राजनीतिक इस्तेमाल किया जाए। और इसीलिए Kejriwal के घर पर लगातार मीटिंग चल रही है। संजय सिंह के खुलासे, सिसोदिया के नई परेशानियां और Kejriwal की गिरफ्तारी के जो तरीके हैं उसको लेकर कि किस तरीके से इसका इस्तेमाल किया जाए। और इस बीच जो ED ने कार्रवाई शुरू की है उससे तो एक नया बवाल भी खड़ा हो रहा है, क्योंकि arvind kejriwal एक नया तरीका जो बनाया है वो ये कि Delhi के अधिकारियों को परेशान करो और उनके भ्रष्टाचार का आरोप उसके ऊपर लगाओ ताकि इसके तार एलजी और केंद्र से जोड़ सके। और जब इसकी गिरफ्तारी की जाए तो ये बताए कि हमने तो Delhi के अंदर करप्शन में जो लिप्त हैं आईएएस अधिकारी, उसके खिलाफ कार्रवाई शुरू की थी, इसीलिए हमें जल्द से जल्द ED गिरफ्तार करने की कोशिश कर रही है। क्योंकि इस बीच जो नरेश कुमार के खिलाफ आरोप लगाए गए हैं, उस आरोप को समझने पर यही लगता है कि आखिरकार नरेश कुमार के बेटे के जो संबंधित कंपनी है उसके डायरेक्टर दूसरे लैंड डील में है और वो भी एनएचएआई ने उसकी जमीन को अधिग्रहित किया है, उसके पैसे चाहे चौवन करोड़ हो या साढ़े तीन सौ करोड़, ये जो दौरान इस दौरान जो घटनाएं घटी उसमें नरेश कुमार की क्या कोई भूमिका हो सकती है? अगर नरेश कुमार की भूमिका होनी होती तो पहली बार चौवन करोड़ क्यों दिया जाता? कंपनसेशन पहली बार में ही तीन सौ चौवन करोड़ दे दिया जाता। लेकिन हुआ क्या, इसमें चौवन करोड़ दिए गए, उसके लैंड ऑनर जो थे उसको ये अच्छा नहीं लगा कि ये कम करके दिया जा रहा है। उन्होंने मध्यस्थता के लिए आगे फाइल बढ़ाई, तीन साल तक लगातार मध्यस्थता चलता रहा, वहां से भी काम नहीं चला। डीएम, एडीएम, एसडीएम सब लोगों ने मिलकर मध्यस्थता की और फिर जब इन सारे मामलों को देखा गया तो पता चला ये एग्रीकल्चर लैंड नहीं बल्कि एक सेमी अर्बन लैंड है और उस आधार पर कंपनसेशन की रकम बढ़ाई गई। इसमें नरेश कुमार दूर दूर तक इन्वॉल्व होते तो ये पांच साल नहीं लग जाता। उसके बाद भी ऐसा नहीं है कि पैसे मिल गए हैं, पैसे अभी भी नहीं मिले हैं, क्योंकि ये जो कंपनसेशन बढ़ाया गया है उस मामले में जो मध्यस्थता करने वाले अधिकारी थे उसने तो हरी झंडी दिखा दी, लेकिन ये मामला फिर से कोर्ट में चला गया है। अब कोर्ट ये तय करेगा कि सही मायने में वो पैसा उतना दिया जाना चाहिए या कम दिया जाना चाहिए। अभी कोई भी ट्रांसफर मनी का नहीं हुआ है, फिर भी अरविंद Kejriwal को विजिलेंस डिपार्टमेंट से इसकी जांच करवानी है, क्योंकि यही नरेश कुमार हैं जिन्होंने शराब घोटाले की पहली रिपोर्ट तैयार की, जिन्होंने शीश महल कांड में आगे सीबीआई इंक्वायरी के लिए रिकमेंडेशन किया। यही नरेश कुमार हैं जिन्होंने बस घोटाले की फाइल तैयार की, बुराड़ी में चल रहे जो ट्रांसपोर्टेशन डिपार्टमेंट का घोटाला है उसके लिए भी इन्होंने ही एंटी करप्शन ब्यूरो को रिकमेंड किया था। यही नहीं, जिन जिन विभागों में घोटाले हो रहे हैं उसमें चीफ सेक्रेटरी ने ही रिकमेंड किया है, कहीं ACB को, कहीं विजिलेंस को, कहीं सीबीआई और ED के लिए। इसीलिए उनके पीछे भी पड़े हुए हैं और यह भी एक प्लान है, इस प्लान का हिस्सा है कि अगर Kejriwal को गिरफ्तार किया जाता है तो कहीं ना कहीं ये आरोप लगाना शुरू करें कि इन्हें गिरफ्तार ही इसलिए किया गया क्योंकि वो नरेश कुमार के खिलाफ बोल रहे हैं, नरेश कुमार के खिलाफ जांच करवा रहे हैं। नरेश कुमार जो चीफ सेक्रेटरी हैं, एलजी के हैं, एलजी यानी केंद्र सरकार का है। मतलब इस पूरे पूरे घोटाले को arvind kejriwal अगर उजागर कर रहा है इसलिए उसकी गिरफ्तारी हो रही है। लेकिन ये सारे के सारे पैतरे अब फेल होते दिखाई पड़ रहे हैं, क्योंकि Kejriwal के सर पे तलवार लटकी हुई है गिरफ्तारी की। आम आदमी पार्टी के नेता परेशान इस बात के लिए हैं कि आगे क्या होगा, और Kejriwal इस बात के लिए परेशान है कि आगे गिरफ्तारी के बाद हम सरकार कैसे चलाएंगे और पार्टी को कैसे चलाएंगे। तो इसी तरह की खबरों के साथ फिर से हाजिर होंगे, तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ और देते रहिए हमें सहयोग, ताकि इसी तरह की खबर हम आपके लिए लाते रहें। धन्यवाद।